Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Aurobindo Pharma की, जिन्होंने Veritaz Healthcare के domestic formulation business को 171 crore में एक्वायर किया है। तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या करंट प्राइस पे आपको Aurobindo Pharma का शेयर लेना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम दोनों कंपनीज के ओवरव्यू के बारे में बात करें तो Aurobindo Pharma जो कि एक लिस्टेड कंपनी है, इसका हेडक्वार्टर Hyderabad में है। ये डेवलप, मैन्युफैक्चर और डिस्ट्रीब्यूट करते हैं generic pharmaceutical, branded speciality pharmaceutical. इसके अलावा API को भी ये डेवलप, मैन्युफैक्चर और डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। ये भारत की टॉप टू कंपनीज में आती है। अगर हम consolidated रेवेन्यू की बात करें, जैसे कि 2020-21 का डेटा आप यहाँ पे देख सकते हैं, पहला नंबर आता है Sun Pharma का, दूसरे नंबर पे रेवेन्यू के मामले में आती है Aurobindo Pharma, इसके बाद आती है Dr. Reddy, Cipla, कैडिला वगैरह। Aurobindo Pharma 150 से ज्यादा कंट्रीज में अपनी दवाइयों को एक्सपोर्ट करते हैं और इनका 90% से ज्यादा जो रेवेन्यू है वो इंटरनेशनल ऑपरेशन यानी कि भारत के बाहर से आता है। इनकी अगर फैसिलिटीज की बात की जाए जहां पे ये दवाइयों को मैन्युफैक्चर करते हैं, उनको जो दुनिया की लीडिंग regulatory एजेंसीज हैं जैसे कि यूएस एफडीए आपने सुना होगा, यूके की एमएचआरए, इनके द्वारा अप्रूव किया गया है। और वहीं अगर बात करें Veritaz Healthcare की, तो जो Veritaz Healthcare के प्रमोटर हैं वो औरबिंदो प्रमोटर ग्रुप ही है। और इस कंपनी की जो शुरुआत हुई थी, इन्होंने जो ब्रांड्स एक्वायर किए थे सिटाडेल औरबिंदो बायोटेक लिमिटेड से, क्योंकि वो सिक्योरिटाइजेशन एक्ट के अंतर्गत जब उन्होंने डिफॉल्ट किया था तो उनके ब्रांड्स को वेरिटाइज, Veritaz Healthcare ने एक्वायर किया था। और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो Aurobindo Pharma ने कल यानी कि 28 मार्च को एक regulatory फाइलिंग में अनाउंस किया है कि इन्होंने Veritaz Healthcare के business और कुछ असेट्स को 171 crore में एक्वायर कर लिया है। और ये जो डील है ये debt free cash free basis पे होगी, यानी कि जो भी डेट्स होंगे Veritaz Healthcare के उसको Veritaz Healthcare ही चुकाएगा और उसके बाद ये डील कंप्लीट की जाएगी। और ये जो ट्रांजैक्शन है वेरिटास और औरबिंदो के बीच में, ये फर्स्ट अप्रैल 2022 से इफेक्ट में आएगी और मई 2022 तक उम्मीद की जा रही है कि ये ट्रांजैक्शन क्लोज हो जाएगी। और औरबिंदो इस एक्विजिशन के साथ जो इंडियन डोमेस्टिक मार्केट है उसमें अपने फुटप्रिंट को बढ़ा रहा है, क्योंकि आज की डेट में 90% से ज्यादा इनका रेवेन्यू इंटरनेशनल मार्केट से आता है। तो इस तरह से ये इनकी एक बड़ी एंट्री है इंडियन डोमेस्टिक मार्केट में। इसके अलावा अगर वेरिटास के प्रमोटर की बात की जाए तो औरबिंदो प्रमोटर ग्रुप ही वेरिटास को भी प्रमोट करता है। पिछले साल जो औरबिंदो के प्रमोटर हैं पीवीआर रेड्डी, सुनीला रानी और जो तीन डिफरेंट एंटिटीज थी कंबाम पी रेड्डी, ट्राइडेंट चैम्फर और Veritaz Healthcare, इनके ऊपर सेबी ने 22.7 crore की पेनल्टी लगाई थी। और पेनल्टी लगाई गई थी कि ये लोग इनसाइडर ट्रेडिंग में एंगेज थे जुलाई 2008 से लेकर के मार्च 2009 के बीच में।
इसके अलावा औरबिंदो ने एक स्टेटमेंट जारी करके बोला है कि भाई जो ये एक्विजिशन है वेरिटास का, इससे इनको जो बायोसिमिलर और जो दूसरे इनके प्रोडक्ट हैं उनको इंडियन मार्केट में लॉन्च करने में हेल्प होगी। और ये जो डील है ये कंपनी का जो टारगेट था और जो कंपनी का प्लान था उसके हिसाब से ही है, क्योंकि ये अब, अब इंडियन डोमेस्टिक जो फॉर्मुलेशन मार्केट है मेडिसिन की, उसमें ये अपने फुटप्रिंट को बढ़ाना चाह रहे थे। इसके अलावा अगर बात की जाए Veritaz Healthcare के नंबर्स की, तो अगर 9 महीने के इनके टर्नओवर की बात की जाए, यानी कि अप्रैल से दिसंबर 2021 के बीच में इनका टर्नओवर 133 करोड़ रहा है। और अगर पिछले फाइनेंशियल ईयर यानी कि 2021 की बात की जाए तो इन्होंने 127 करोड़ का टर्नओवर अचीव किया था। कंपनी के पास लगभग 40 ब्रांड्स हैं जो कि एक्यूट और क्रिटिकल केयर सेगमेंट में फैले हुए हैं। और अगर ओवरऑल एड्रेसेबल मार्केट की बात की जाए जो Veritaz Healthcare के प्रोडक्ट हैं वो ओवरऑल 26,775 करोड़ की मार्केट है, जिसमें कि वेरिटास का एक बहुत छोटा हिस्सा है। तो औरबिंदो अगर इसको एक्वायर कर रहा है तो उसके बाद ये एक बड़ी मार्केट को भी एक्वायर कर सकते हैं। इसके अलावा वेरिटास के पास 180 ट्रेडमार्क हैं इनके नाम पे जो रजिस्टर्ड है। और अगर इनके लार्जेस्ट ब्रांड्स की बात की जाए तो फीपानिल और मेरोग्राम ग्रुप जो है इनके लार्जेस्ट ब्रांड है, जिससे कि ये 31 करोड़ और 20 करोड़ का रिस्पेक्टिवली इन्होंने 9 महीने के अंदर रेवेन्यू कमाया है। इसके अलावा जो कंपनी है वो आज की डेट में केटर करती है एंटी इन्फेक्टिव जो और पेन मैनेजमेंट जो थेरेपेटिक एरियाज होते हैं। इसके अलावा इनकी पाइपलाइन में काफी सारे प्रोडक्ट हैं जैसे कि कार्डियो डायबिटिक, ऑर्थोपेडिक और गायनोकोलॉजी सेगमेंट से रिलेटेड भी इनके प्रोडक्ट पाइपलाइन में है। इसके अलावा अगर इनके एग्जिस्टिंग सेल्स और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की बात की जाए तो इनके 900 फील्ड फोर्स है, पचास हजार से ज्यादा रिटेलर्स को ये कवर करते हैं। इसके अलावा 23 सिटीज में प्रेजेंस, प्रेजेंस है इनकी और 70,000 डॉक्टर के पास रीच आउट है इनकी और काफी सारे जो मेजर हॉस्पिटल्स हैं उनके पैनल पे आते हैं। और अब अगर बात की जाए कि क्या करंट प्राइस पे हमें Aurobindo Pharma का शेयर लेना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो तीन साल में इनकी आठ परसेंट की नेगेटिव रिटर्न है। पिछले एक साल में तो लगभग सत्रह परसेंट की इन्होंने नेगेटिव रिटर्न दी है और वो तब है जबकि पिछले एक महीने में इनका शेयर तेरह परसेंट से ज्यादा बढ़ा है, पिछले एक वीक में चार परसेंट से ज्यादा बढ़ा है। यानी कि अगर लंबे टाइम की बात करें तो इन्होंने अपने जो इन्वेस्टर्स हैं उनको काफी डिसअपॉइंट किया है। एक बार के लिए इनका शेयर एक हजार पचास से भी ऊपर चला गया था, लेकिन आज की डेट में ये सात सौ रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। लेकिन अगर हम ब्रोकरेज हाउस रिपोर्ट्स की बात करें जो कि इनकी टेंथ फरवरी को जब इन्होंने अपने थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट्स डिक्लेयर किए थे तब आई थी, उसमें इनका टारगेट सात सौ उनसठ से आठ सौ पचहत्तर के बीच में बताया गया था, यानी कि रफली आठ सौ बीस के आसपास हम बोल सकते हैं ऑन एन एवरेज। और अगर टिकर टेप के प्रेडिक्टिव एनालिसिस को देखा जाए तो वो इसका एवरेज टारगेट प्राइस आठ सौ के आसपास बताते हैं, हायर साइड पे तो एक हज़ार और लोअर साइड पे 649। तो जो लास्ट क्लोजिंग हुई है सात सौ सात रुपए के आसपास, तो उसके हिसाब से तो ये लोएस्ट टारगेट प्राइस के आसपास चल रहा है, तो वैल्यूएशन डेफिनेटली अट्रैक्टिव लगता है। और अगर इसके फंडामेंटल और पीयर्स एनालिसिस को देखा जाए तो एक मिड कैप कंपनी है, 41,000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, क्योंकि इनका शेयर पीछे चला नहीं है, एक साल में 17% की ऑलमोस्ट नेगेटिव रिटर्न दी है, तो इनका वैल्यूएशन काफी अट्रैक्टिव हो जाता है। इनकी पीई और पीबी रेशियो देखेंगे तो जो दूसरे बड़े प्लेयर हैं फार्मा इंडस्ट्री में उनके मुकाबले में इनका वैल्यूएशन बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव है, रिटर्न ऑन इक्विटी काफी अच्छी है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, तो ओवरऑल फंडामेंटल काफी अच्छे लगते हैं। और आज की न्यूज के बेसिस पे भी ideally on the face of it ये न्यूज पॉजिटिव लगती है, क्योंकि इनकी जो टारगेट था कि डोमेस्टिक मार्केट में अपने फुटप्रिंट बढ़ाना चाहते हैं, उस हिसाब से ये डील हुई है। हालांकि देखना होगा कि ये डील मार्केट कैसे लेती है, यानी कि जो 171 करोड़ ये पे कर रहे हैं मार्केट को ज्यादा लगते हैं कम लगते हैं, तो उसके बेसिस पे शेयर डिफरेंटली रिएक्ट कर सकता है, but on the face of it deal अच्छी लगती है और अगर ये एज पर प्लान जाती है तो आने वाले टाइम में इससे कंपनी को फायदा होगा। तो ओवरऑल अगर मेरी ओपिनियन पूछी जाए, मुझे लगता है कि वैल्यूएशन अट्रैक्टिव है, तो अगर आपको इस कंपनी में भरोसा है तो करंट प्राइस पे या किसी भी करेक्शन पे आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। हालांकि वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूंगा कि अगर आप किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपनी फर्दर रिसर्च कीजिए, क्योंकि जो भी मेरे व्यूज थे वो प्योरली पर्सनल थे। और thanks so much for watching the video and God bless you all.